नमस्कार दोस्तों, तो दोस्तों कैसे हैं आप सब। तो दोस्तों ssc ने एमटीएस के रिगार्डिंग एक जो है नया नोटिस निकाला था कि एमटीएस और जो है ये हवलदार के लिए कितना कितना एज ग्रुप होना चाहिए। ओके, तो अभी भी अप्लाई के लिए टाइम है, तो जो लोग मतलब एज के कारण अप्लाई नहीं कर पाए होंगे तो उनके लिए ये जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग जो लास्ट तक देखें। और जो लोग प्रेफरेंस देने में गलती कर रहे हैं तो उनके लिए भी एक मतलब जो है अच्छी बात बताएंगे, तो आप लोग जो है वीडियो को अच्छा से लास्ट तक देखें। ओके, तो दोस्तों मतलब आइए जो है जल्दी से देख लेते हैं कि ये क्या है नोटिस। आपका जब ये वैकेंसी जब आया था तो मतलब उस टाइम ये जो मतलब जैसे दो एज ग्रुप में रखा गया था, है ना। मतलब जैसे कि देख रहे हैं आप लोग कि 18 से 25 था एमटीएस के लिए और हवलदार के लिए। ओके, और आपका एक ग्रुप क्या है 18 से 27 का एज ग्रुप है, आ, वो भी आपका हवलदार और एमटीएस के लिए है, दोनों के लिए दो एज ग्रुप था। ओके, तो लेकिन ये जो है दो तीन दिन के बाद फिर से एक आपका जो है ssc नोटिस निकाला कि मतलब ये जो है आपका ये मतलब एज ग्रुप सही नहीं है, ये मतलब जो है गलती से लिखा गया है, सही क्या है। तो आइए आपको जो है दिखाते हैं वो। और जो लोग मतलब नहीं अप्लाई कर पाए हैं तो वो लोग जो है ज़रूर से ज़रूर ये मतलब अप्लाई कर दें, क्योंकि अभी आपका जो अप्लाई के लिए टाइम है थर्टी अप्रैल तक है ना, थर्टी अप्रैल तक है, तो आप लोग जो आप मतलब अच्छे से ये अप्लाई कर सकते हैं, अभी भी टाइम है। तो आइए आपको जो है दिखाते हैं वो वाला नोटिस। ओके दोस्तों, ssc ने नया नोटिस में क्या कहा है, आइए आपको जल्दी से दिखा देते हैं। जैसा कि अभी आपको दिखाए थे कि दो एज ग्रुप था, 18 से 25 और 18 से 27 था एस एम टी एस के लिए भी और हवलदार के लिए भी, है ना। लेकिन आपका जो है ssc जो मतलब नया नोटिस निकाला था दो तीन दिन के बाद, जब आपका वैकेंसी आया था उसके दो तीन दिन के बाद आया था ये नोटिस कि वो जो छठा नंबर जो पॉइंट था आप उसको मतलब इस तरह से पढ़े, मे बी रीड एज, आप उसको मतलब ऐसा जो है पढ़ा जाए क्या कि 18 से 25 का जो है एज ग्रुप वो आपका जो है किसके लिए है, एमटीएस के लिए, मतलब हवलदार के लिए नहीं है। ओके, और आपका जो 18 से 27 का जो है मतलब एज ग्रुप वो आपका हवलदार के लिए है और फ्यू पोस्ट ऑफ एमटीएस, मतलब जो है एमटीएस के कुछ पोस्ट के लिए। ओके, तो ये साफ साफ कर दिया है कि जो मतलब हवलदार के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं तो मतलब उनके लिए जो है मतलब एज है 18 से 27 तक है। ओके, तो जो जिनका भी एज 25 साल से ज़्यादा होगा जनरल में और मतलब जैसे ओबीसी एससी एसटी में होंगे, जो भी होंगे 25 साल से ज़्यादा होगा तो वो मतलब जो है अप्लाई करना नहीं चाह रहे होंगे, क्योंकि वैकेंसी तो 18 से 27 के एज ग्रुप में एमटीएस के लिए ज़्यादा रहता नहीं है ना। तो आ, मतलब जैसे कहना चाहेंगे कि आप जो है हवलदार के लिए ज़रूर से ज़रूर प्रेफरेंस दें ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि आपका जो है ये मतलब हवलदार के लिए जो मतलब एज ग्रुप है 18 से 27 है, तो आपके लिए जो है मतलब चांस ज़्यादा रहेगा। तो जिनका भी एज 25 साल से ज़्यादा है, ओके, वो वो जनरल में हो या ओबीसी एससी एसटी जो भी हो, आपका एज यदि 25 साल से ज़्यादा है तो आप मतलब जैसे हवलदार का प्रेफरेंस मतलब देते हैं ये जो है स्टार्टिंग में, तो थोड़ा जो है सिलेक्शन का चांस क्या रहेगा, ज़्यादा रहेगा। मतलब कहने का अर्थ मतलब जो है ये भी हुआ कि आप ये जो है हवलदार का प्रेफरेंस ज़रूर दे दें। ओके, जिनका भी एज मतलब ज़्यादा है वो, है ना। तो आपके लिए एक चांस तो रहेगा कि मतलब भाई चलो रे ये एमटीएस नहीं मिला तो हवलदार मिल जाए, है ना। तो आप जो है हवलदार के लिए अप्लाई ज़रूर करें। और मतलब जैसे प्रेफरेंस देने में कुछ लोग गलती कर रहे हैं, कुछ जो है दोस्तों का आपका जो कमेंट्स आ रहा है बहुत लोगों का कि मतलब जैसे मैंने दो तीन प्रेफरेंस दिया और फिर जो है मतलब उसके बाद जो है कट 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 कर दिया, तो मतलब जो है मेरा तो सिलेक्शन तो होगा ना। तो दोस्तों आपको जो इसी के रिगार्डिंग एक अच्छा सा जो इन्फॉर्मेशन बता रहे हैं, मतलब जो आपको मतलब ssc भी कह रहा है। ओके, मतलब जैसे ssc भी आपको एक सलाह दे रही है कि आपको क्या करना चाहिए प्रेफरेंस देने में। तो आइए आपको जो जल्दी से दिखा देते हैं और थोड़ा सा समझा देते हैं। दोस्तों बहुत सारे दोस्तों का कमेंट्स आ रहा था कि मैंने दो तीन प्रेफरेंस जो है डाला है और फिर जो उसके बाद मैंने क्रॉस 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 कर दिया है। क्यों भाई आप जो है ऐसा मिस्टेक आप क्यों कर रहे हैं, क्यों आप ऐसा जो है गलती कर रहे हैं? ओके, आप जो है मेरी एडवाइस मत मानिए, लेकिन ये जो है ssc क्या कह रहा है आइए आपको दिखाते हैं। ये आप जो है देखिए ये वाला point, candidates are advised to give maximum number of preferences to improve their possibility of selection. मतलब आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है प्रेफरेंस दें, आपको उतना ज़्यादा जो है सिलेक्शन होने का संभावना रहेगा। ओके, तो जो लोग दो तीन चार प्रेफरेंस जो है डाल के आप जो है क्रॉस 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 कर दे रहे हैं, क्यों कर रहे हैं आप ऐसा गलती? ओके, पहली बात कि वैकेंसी तो ज़्यादा नहीं आती है। ओके, कुछ कुछ आती है, वैकेंसी आती है, और जब मतलब आई है तो आप लोग जो है क्या कर रहे हैं कि अपना जो है दिमाग लगा दे रहे हैं। ओके, मतलब आप सिर्फ जो है दस बीस पचास एक सौ वैकेंसी पे अप्लाई कर रहे हैं, जहां आपका जो है दस हज़ार रहेगा टोटल वैकेंसी होगा, तो आप जो है दो तीन प्रेफरेंस जो है डाल के छोड़ दे रहे हैं। इसका अर्थ है कि आप मतलब सिर्फ जो है सौ से दो सौ वैकेंसी के ऊपर आप जो अप्लाई कर रहे हैं, तो आप इतना बड़ा जो है गलती आप ना करें। ओके, किसी किसी स्टेट में जो ज़्यादा आता होगा मतलब रहेगा वैकेंसी रहेगा, वो आपका जो अलग बात है, लेकिन कहने का अर्थ मतलब ये है कि जब टोटल आपका जितना ज़्यादा वैकेंसी रहेगा उतना पे आप करें अप्लाई। ओके, आप मतलब जैसे एक चांस तो लें, आप आ, आपको सभी का सभी जो है प्रेफरेंस देने में दिक्कत क्या हो रही है? ओके, आप जैसे सभी का सभी जो है प्रेफरेंस डालेंगे, सभी जितना भी कोड है आप जो है सभी कोड डालेंगे तो मतलब ऑल टू ऑल वैकेंसी पे आपका चांस रहेगा। आप जैसे दो तीन प्रेफरेंस जो है डाल के छोड़ दे रहे हैं, तो इस जो दो तीन स्टेट में जितना वैकेंसी रहेगा मतलब सिर्फ जो आपका चांस उसी पे रहेगा। ओके, तो दोस्तों जो लोग ये जो है प्रेफरेंस मतलब जैसे कि डाल के क्रॉस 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 कर दिए हैं, तो उनके लिए करेक्शन का भी टाइम आएगा। ओके, आपका जो है पाँच मई से करेक्शन का भी विंडो आपका जो है मतलब ओपन होगा। और ये जो लोग नहीं किए हैं अप्लाई, तो वो लोग आपका मतलब ये जो है अप्लाई करते वक्त ज़्यादा से ज़्यादा जो है प्रेफरेंस दें। ओके, और हम तो कहेंगे आप जो है सभी प्रेफरेंस दें, कोई भी ना छोड़े। जब वैकेंसी आया है तो छोड़ना क्यों, है ना, एक चांस तो रखेंगे कहीं भी जॉब हो जाए। दोस्तों आपसे यही कहेंगे कि आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा प्रेफरेंस दें तो आपका जो है चांस मतलब ज़्यादा से ज़्यादा रहेगा। ओके, तो दोस्तों जो है यही एक मतलब नई इन्फॉर्मेशन जो है देनी थी कि जो भी अप्लाई नहीं कर पाए हैं तो आपका जो ये हवलदार के लिए 18 से ये 27 का मतलब एज है, तो आप लोग जो है ये हवलदार का प्रेफरेंस जो है ज़्यादा से ज़्यादा जो है भर सकते हैं और आप चाहें तो स्टार्टिंग में ही डाल सकते हैं, तो आपका जो ये जो है हवलदार का पोस्ट मिलने का चांस ज़्यादा रहेगा। ओके, और जो लोग दो तीन प्रेफरेंस जो है डाल के छोड़ दिए हैं तो वो भी ये आपका गलती ना करें। आप जो है जब करेक्शन का टाइम आएगा तो आप उसको जो है करेक्ट कर लीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा जो प्रेफरेंस आप जो है डाल दीजिएगा सभी का सभी कोड। ओके, और, और, और अभी जो है जो लोग अप्लाई कर रहे हैं वो जो है सभी का सभी प्रेफरेंस डालें। तो दोस्तों आपको जो है यदि वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दें और जो इसी तरह की मतलब अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन और जीके जीएस करंट अफेयर्स का वीडियो आपको हमेशा मिलता रहेगा। तो आप जो है अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। आपको यदि वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिए। ओके, तो दोस्तों मिलते हैं एक अच्छा सा वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।